नमस्कार दोस्तों, अशोका स्टडी यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, हम बात कर रहे थे राजस्थान में 1857 की क्रांति। और दोस्तों, राजस्थान में 1857 की क्रांति का पहले एक वीडियो अपलोड किया जा चुका है। यदि वो अभी तक आपने नहीं देखा है तो उसको ज़रूर देख लें, क्योंकि आगे की क्रांति समझने के लिए वो वीडियो बड़ा ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि उसमें राजस्थान में 1857 क्रांति कैसे शुरू हुई, कब कब कौन सी घटनाएं हुई, वो विस्तार से बताई गई हैं। तो एक बार जो पिछला जस्ट पिछला जो 1857 की क्रांति का पार्ट वन जो नाम से वीडियो है, तो दोस्तों उसको एक बार ज़रूर देख लें। आज हम बात करते हैं दोस्तों राजस्थान में 1857 की क्रांति का पार्ट टू। पार्ट वन में हमने बात की कि राजस्थान में 1857 क्रांति की शुरुआत कहाँ से होती है। उसमें बात की हमने कि इसकी शुरुआत नसीराबाद अजमेर से होती है 28 मई 1857 को। जो 15वीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री सैन्य टुकड़ी थी, उस टुकड़ी ने सबसे पहले राजस्थान में 1857 की क्रांति की शुरुआत की। आज हम दोस्तों दूसरी जो छावनी थी उसकी बात करेंगे। दोस्तों मैं आपको बता दूं, राजस्थान में अंग्रेजों की <clears throat> जो कुल सैन्य छावनियां थी वो छह थी। राजस्थान में जो सैन्य छावनियां थी उनमें दोस्तों एक तो थी ब्यावर, एक थी नसीराबाद, एक थी एरिनपुरा। ये दोनों पड़ती थी दोस्तों अजमेर में। एरिनपुरा दोस्तों ये पाली में, एक थी देवली, देवली टोंक, एक सैन्य छावनी थी दोस्तों नीमच, हालांकि वर्तमान में मध्य प्रदेश में पड़ती है, और एक थी दोस्तों खैरवाड़ा जो उदयपुर में पड़ती थी। इस प्रकार से दोस्तों छह सैन्य छावनियां थी। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं कि राजस्थान में खैरवाड़ा और ब्यावर सैन्य छावनियां ऐसी थी जिनमें 1857 की क्रांति नहीं हुई। बाकी चार सैन्य छावनियां ऐसी थी दोस्तों जिनमें 1857 की क्रांति हुई थी। वो चार थी नसीराबाद, एरिनपुरा, देवली और नीमच। दोस्तों नसीराबाद में तो क्रांति की शुरुआत ही होती है, जिसकी चर्चा हम पहले वाली वीडियो में कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे दोस्तों जो दूसरी सैन्य छावनी थी जहां पर विद्रोह हुआ वो थी नीमच, और आज हम बात करेंगे नीमच में विद्रोह। तो दोस्तों नीमच वैसे वर्तमान में मध्य प्रदेश में पड़ता है, लेकिन उस समय ये राजस्थान या राजपूताना कह सकते हो उसी प्रांत के अधीन माना जाता था। अब दोस्तों नीमच में जो सैनिक थे उन सैनिकों का जो मुख्य एक अंग्रेज अधिकारी था, उस अंग्रेज अधिकारी का नाम था सार्जेंट एबोट। सार्जेंट थे, एक अंग्रेज सार्जेंट थे जिनका नाम कर्नल एबोट था। तो ये कर्नल एबोट जब इनको मालूम पड़ा कि नसीराबाद छावनी में विद्रोह हो चुका है, तो इन्होंने क्या किया कि नीमच छावनी में सुरक्षा बढ़ा दी, और इन्होंने नीमच छावनी के जो सैनिक थे इन नीमच छावनी के सैनिकों को इन्होंने शपथ दिलाई। और दोस्तों शपथ किस बात की दिलाई? शपथ दिलाई इन्होंने वफादार रहने की, यानी कि अंग्रेजी शासन के प्रति सैनिक क्या रहेंगे, वफादार रहेंगे, इस बात की शपथ दिलाई जा रही थी। लेकिन दोस्तों जब शपथ दिलाई जा रही थी तो एक सैनिक थे जिनका नाम था मोहम्मद अली बेग। तो मोहम्मद अली बेग ने सर्वप्रथम इस छावनी में क्या किया, विरोध किया, यानी कि इन्होंने शपथ लेने से मना कर दिया। और इन्होंने कहा अंग्रेजों को कि क्या आप अपने कसम या अपने शपथ के प्रति वफादार थे जो हम भी रहें, क्योंकि अंग्रेजों का जो भेदभावपूर्ण रवैया था भारतीय सैनिकों के साथ, तो उससे भारतीय सैनिक बड़े परेशान थे। वो भी एक बड़ा कारण था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में। दूसरा कि मोहम्मद अली बेग अवध के सैनिक थे और अवध के राजपाट को से जो हजरत बेगम महल थी उन्हें बेदखल किया हुआ था और अंग्रेजों ने उस पूरे राजपाट को अपने अधिकार में लिया हुआ था। इसलिए एक भावना स्वरूप भी इनका, इनकी सांत्वना थी अवध के प्रति, और इसी वजह से भी इनके मन में अंग्रेजों के प्रति नफरत थी। तो इन्होंने अंग्रेजों को कहा कि आप ही अपनी कसम के प्रति वफादार नहीं हो तो हम ही क्यों हो। मोहम्मद अली बेग का साथ देने वाले दूसरे व्यक्ति थे हीरा सिंह। तो दोस्तों हीरा सिंह और मोहम्मद अली बेग के नेतृत्व में नीमच छावनी में विद्रोह की शुरुआत हो जाती है 3 जून अठारह सौ सत्तावन। दोस्तों ये तारीख बड़ी महत्वपूर्ण है। 3 जून अठारह सौ सत्तावन को कौन सी छावनी में, नीमच छावनी में विद्रोह की शुरुआत होती है। सबसे पहले राजस्थान में विद्रोह हुआ था नसीराबाद छावनी में। कई बार परीक्षा में इनका क्रम भी पूछ लिया जाता है। तो नसीराबाद में सबसे पहले, उसके बाद में नीमच छावनी में, फिर देवली टोंक में, और उसके बाद में होता है एरिनपुरा में, क्योंकि चार ही छावनियों में विद्रोह हुआ। अब दोस्तों यहां से 3 जून अठारह सौ सत्तावन को सैनिकों ने इनके नेतृत्व में विद्रोह कर दिया और जो सार्जेंट थे, अंग्रेज सार्जेंट एबोट, इसकी क्या कर दी इन्होंने, हत्या। फिर यहां से दोस्तों ये जो बाकी बचे खुचे अंग्रेज अधिकारी थे वो यहां से भागते हैं और का, कहा जाता है कि लगभग 40 अंग्रेज अधिकारी थे जो शरण लेने के लिए किस तरफ जा रहे थे दोस्तों, उदयपुर की तरफ। जब उदयपुर की तरफ ये शरण लेने के लिए जा रहे थे तो रास्ते में एक किसान ने इनको शरण दी और उसका नाम था रुदाराम। रुदाराम ने इन 40 अंग्रेज अधिकारियों को डूंगला गांव जो चित्तौड़गढ़ में पड़ता है वहां पर शरण दी थी। तो ये तथ्य भी बड़ा महत्वपूर्ण है। जब ये 40 अंग्रेज अधिकारी यानी कि नीमच से किस तरफ भाग रहे थे, उदयपुर रियासत की तरफ, तब रुदाराम नामक किसान ने इन्हें कहां पर शरण दी, डूंगला गांव में। फिर क्या होता है कि जो उदयपुर के उस समय उदयपुर रियासत के पॉलिटिकल एजेंट थे जिसे पीए कहा जाता है, वो थे एक अंग्रेज अधिकारी सावर्स, और उस समय उदयपुर के महाराणा थे स्वरूप सिंह। तो जो कैप्टन सावर्स थे उन्होंने स्वरूप सिंह की सहायता से इन 40 अंग्रेज अधिकारियों को यहाँ से सुरक्षित निकाला और इनको जो पिछोला झील के किनारे जग मंदिर और जग निवास महल बने हुए हैं, इन महलों में इन अंग्रेज अधिकारियों को दोस्तों क्या दी गई, शरण दी गई। इस प्रकार से इन 40 अंग्रेज अधिकारियों को बचाया गया और इस प्रकार से ये विद्रोह हुआ था नीमच छावनी में। फिर उसके बाद में दोस्तों ये जो नीमच छावनी के विद्रोही सैनिक थे, ये नीमच छावनी के विद्रोही सैनिक यहाँ से सीधे चले जाते हैं देवली टोंक। क्यों? क्योंकि देवली टोंक में भी सैनिक छावनी थी जो नजदीक भी पड़ती थी। तो देवली टोंक में इन्होंने काफी लूटपाट मचाई और वहां से भी सैनिकों ने विद्रोह करते हुए इनके साथ मिल गए और यहां से फिर ये दोनों मिलकर सीधे किस तरफ निकल गए दोस्तों, दिल्ली की तरफ निकल गए। इस प्रकार से विरोध, <clears throat> ये विद्रोह होता है एक तो नीमच में और एक कहां पर है, देवली में। अब दोस्तों इसके बाद में हम आगे बात करेंगे एरिनपुरा और मारवाड़ रियासत में पड़ता था उस समय एरिनपुरा छावनी, तो उसमें जो विद्रोह हुआ। और दोस्तों राजस्थान में यदि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की बात की जाए तो सबसे बड़ा जो विद्रोह हुआ है वो एरिनपुरा छावनी में हुआ है। दोस्तों एरिनपुरा छावनी जो वर्तमान में पाली जगह पे प-, जिले में ये जगह पड़ती है, और एरिनपुरा छावनी में उस समय जो सैनिक टुकड़ी रहती थी वो थी जोधपुर लीजियम। अब जोधपुर लीजियम सैनिक टुकड़ी की एक टुकड़ी उस समय भेजी हुई थी माउंट आबू में, क्योंकि माउंट आबू भी उस समय अंग्रेजों की, राजस्थान में हालांकि अंग्रेजों का अजमेर मुख्य केंद्र था, लेकिन ग्रीष्म काल में इनका केंद्र रह-, रहता था माउंट आबू में। तो माउंट आबू में जोधपुर लीजियम की एक टुकड़ी भेजी हुई थी। तो इस टुक-, जोधपुर लीजियम टुकड़ी ने माउंट आबू में विद्रोह कर दिया 21 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को। और यहां से विद्रोह करते हुए जो माउंट आबू में एक अंग्रेज थे जिनका नाम था अलेक्जेंडर, ये अलेक्जेंडर जो अंग्रेज अधिकारी थे ये भारत के जो सॉरी राजस्थान के जो एजीजी थे <clears throat> Pethick Lawrence, उनके पुत्र थे। तो इन्होंने क्या किया कि यहां पर इनकी हत्या कर दी। हत्या करने के पश्चात ये सैनिक सीधे यहां से जो इनकी छावनी थी एरिनपुरा, वहां पहुंच जाते हैं 23 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को। 23 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को वहां पहुंचने के बाद में एरिनपुरा में फिर इनका नेतृत्व किया जाता है। उनमें प्रमुख व्यक्ति थे तिलकराम और एक थे शीतल प्रसाद।
तो इनके नेतृत्व में तिलक राम और शीतल प्रसाद के नेतृत्व में जो बाकी बचे हुए सैनिक थे वो भी 24 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को इनके साथ मिल जाते हैं और वो भी विद्रोह में शामिल हो जाते हैं। अब दोस्तों यहां से बड़ा ही इंटरेस्टिंग यू टर्न लेते हैं ये, क्योंकि उस समय एक और दूसरी घटना चल रही थी। अब दोस्तों उस समय क्या था, एक ठिकाना था औवा, ये मारवाड़ रियासत के अधीन ठिकाना पड़ता था और उस समय औवा के जो ठाकुर थे वो औवा के ठाकुर थे दोस्तों कुशाल सिंह। अब ये कुशाल सिंह उस समय क्या थे, जोधपुर रियासत के बागी घोषित थे। अब जोधपुर रियासत के बागी क्यों थे दोस्तों? अब उस समय जो जोधपुर के शासक थे, जोधपुर के शासक थे दोस्तों तख्त सिंह, ये भी आपको ध्यान रखना है। जोधपुर के शासक तख्त सिंह थे और उस समय जोधपुर के जो पॉलिटिकल एजेंट थे दोस्तों वो थे मैक मैसन। तो अब जो ठाकुर कुशाल सिंह थे, इन्होंने क्या हुआ था कि यहां पर एक जगह थी बीठोड़ा, तो बीठोड़ा के एक जागीरदार थे जिनका नाम था कांजी पटेल, तो उनकी उन्होंने क्या कर दी थी दोस्तों, हत्या कर दी थी। अब इस वजह से तख्त सिंह और कुशाल सिंह के बीच में रिश्ते ठीक नहीं चल रहे थे और जोधपुर रियासत ने इसे बागी घोषित कर रखा था। अब यह बात जब इन सैनिकों को मालूम पड़ती है कि कुशाल सिंह को जोधपुर सेना ने, जोधपुर शासक ने बागी घोषित कर रखा है, तो ये इसके पास चले जाते हैं और इसे कुशाल सिंह को भी यही चाहिए था कि इतने बड़े सैनिक अपने को बिना किसी प्रयास के मिल रहे हैं तो कौन इनका नेतृत्व नहीं करना चाहेगा। तो कुशाल सिंह तुरंत प्रभाव से इनका नेतृत्व करने के लिए तैयार हो जाता है। अब जब जोधपुर शासक तख्त सिंह को जब इसका मालूम पड़ता है तो जोधपुर के शासक तख्त सिंह ने कुशलराज सिंघवी और अनार सिंह और एक अंग्रेज अधिकारी था हितकोट, इनके नेतृत्व में एक सेना भेजी। और दोस्तों एक इंपॉर्टेंट घटना है, 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को एक युद्ध होता है जिसे कहा जाता है बीठोड़ा का युद्ध। दोस्तों इस बीठोड़ा के युद्ध में क्या होता है कि जो कुशल कुशाल सिंह था, इस कुशाल सिंह की जीत होती है और इसमें जोधपुर का किलेदार अनार सिंह दोस्तों मारा जाता है। यानी कि इसमें विद्रोही सैनिक और कुशाल सिंह विजेता हो जाते हैं और जोधपुर की सेना हार जाती है और अनार सिंह जो जोधपुर का किलेदार था वो उसमें मारा जाता है। उसके बाद में दोस्तों वापस से 18 सितंबर, 10 दिन बाद में 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को वापस से जोधपुर की सेना आती है। लेकिन इस बार ध्यान रखना दोस्तों, जोधपुर के जो पॉलिटिकल एजेंट थे मैक मैसन, और उनके साथ में खुद जो उस समय राजस्थान के एजीजी थे, दोस्तों बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है ये, राजस्थान के एजीजी थे पैट्रिक लॉरेंस। ये एकमात्र ऐसी, ऐसा संघर्ष था जिसमें एजीजी ने भी भाग लिया दोस्तों, बड़ी इंपॉर्टेंट घटना थी, और वो थे पैथिक लॉरेंस। तो मैक मैसन और पैथिक लॉरेंस खुद एक सेना का नेतृत्व करते हुए यहां पर आते हैं और इस युद्ध को जाना जाता है दोस्तों चेलावास का युद्ध। इस चेलावास के युद्ध को ही ध्यान रखना दोस्तों, इतिहास में कहा जाता है काले गोरों का युद्ध। अब दोस्तों इस चेलावास के युद्ध या काले गोरे का जो युद्ध कहा जाता है, इस युद्ध में भी दोस्तों कुशाल सिंह और विद्रोही सैनिकों की जीत होती है। और दोस्तों इस युद्ध में मैक मैसन जो पॉलिटिकल एजेंट था दोस्तों वो मारा जाता है और मैक मैसन का सिर काटकर दोस्तों आउवा के किले पर लटका दिया जाता है। और इस प्रकार से दूसरे युद्ध में भी दोस्तों विद्रोही सैनिकों की क्या हो जाती है, जीत हो जाती है। अब इसके बाद में कुछ समय तक तो जोधपुर सेना ने इस आउवा पर वापस से आक्रमण नहीं किया क्योंकि विद्रोही सैनिकों की ताकत उस समय ज्यादा थी। फिर उसके बाद में दोस्तों वापस से जोधपुर सेना भेजी जाती है 20 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को, और अब की बार जोधपुर की सेना का नेतृत्व कर रहे थे कर्नल होम्स। तो दोस्तों ये एक बहुत ही योग्य सेना नायक थे जिन्होंने राजस्थान में जगह-जगह पर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दमन में इनका बहुत बड़ा योगदान था। तो ये खुद सेना लेके आते हैं 20 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को, और इनके नेतृत्व में 20 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को जो युद्ध होता है दोस्तों, इस युद्ध को जाना जाता है आउवा का युद्ध। तो दोस्तों आउवा का युद्ध किस तारीख को होता है? 20 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को। इस युद्ध में जैसे कुशाल सिंह को लगता है कि अब इसमें मेरी जीत संभव नहीं है, तो कुशाल सिंह क्या करता है कि कुशाल सिंह का छोटा भाई था जिसका नाम था दोस्तों पृथ्वी सिंह। तो कुशाल सिंह ने किले की जिम्मेदारी अपने छोटे भाई पृथ्वी सिंह को दे दी और खुद वहां से फिर फरार हो जाता है। और वहां से जाकर फिर <clears throat> जो सलूम्बर के ठाकुर थे केसरी सिंह, हालांकि उनसे पहले जोध सिंह के पास भी इन्होंने शरण ली, फिर उसके बाद में सलूम्बर के ठाकुर केसरी सिंह के पास जाकर ये शरण लेते हैं और पृथ्वी सिंह इस युद्ध में लड़ता हुआ मारा जाता है, यानी कि इसकी क्या हो जाती है दोस्तों, मृत्यु हो जाती है। और ये कुशाल सिंह का दोस्तों छोटा भाई था जो लांबिया का ठाकुर था। इस प्रकार से दोस्तों 20 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को जो आउवा का किला था इसको विद्रोहियों से मुक्त करा लिया गया और इस पर जोधपुर सेना और अंग्रेजों का नियंत्रण हो गया। दोस्तों जो होम्स था उस समय जो आउवा की जो देवी थी सुगाली माता, इस सुगाली माता को दोस्तों अंग्रेज यहाँ से उठा के ले गए थे और इसे ले गए थे वो दोस्तों अजमेर ले गए थे, अजमेर ले जाकर रख दिया था। तो जो सुगाली माता है, इस सुगाली माता को इसीलिए दोस्तों राजस्थान में 1857 की क्रांति की देवी भी कहा जाता है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि सुगाली माता को राजस्थान में 1857 की क्रांति की क्या कहा जाता है, देवी। हालांकि वर्तमान में दोस्तों ये सुगाली माता की जो मूर्ति है वो पाली में, जो पाली का एक संग्रहालय है दोस्तों जिसका नाम है बांगड़ संग्रहालय, तो वर्तमान में ये पाली के बांगड़ संग्रहालय में रखी हुई है। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहले ये अजमेर में थी, बाद में इसे पाली के बांगड़ संग्रहालय में रख दिया गया है और इसी को कहा जाता है दोस्तों क्रांति की देवी। एक बात का और ध्यान रखना दोस्तों, जो मैक मैसन थे, तो मैक मैसन की चेलावास गांव में दोस्तों मैक मैसन की समाधि भी बनी हुई है। और इस मैक मैसन की समाधि को दोस्तों जो <clears throat> Rabari जाति होती है, तो ये जो ऊंट पालक जाति होती है, ये ऊंट पालक जाति इसकी पूजा करती है, इसलिए इस मैक मैसन को ऊंटों का देवता भी कहा जाता है दोस्तों। तो रैबारी जाति इसका <clears throat> इसकी समाधि पर पूजा पाठ करती है। और ये जो चेलावास गांव है जहां पर ये चेलावास का युद्ध हुआ था, वहीं पे मैकमैसन की दोस्तों समाधि बनी हुई है, ये भी ध्यान रखना। अब इस प्रकार से दोस्तों वापस से आउवा के किले पर जोधपुर का नियंत्रण हो जाता है। फिर उसके बाद में आउवा का जो ठाकुर था कुशाल सिंह कई दिनों तक भागता रहता है, लेकिन अंतिम रूप से उसने बाद में दोस्तों 1860 में इसने आत्मसमर्पण कर दिया था। आत्मसमर्पण करने के बाद में दोस्तों इसके खिलाफ जांच के लिए टेलर कमीशन का गठन किया गया था। यह भी ध्यान रखना दोस्तों, टेलर कमीशन का संबंध किससे था दोस्तों? कुशाल सिंह की क्रांति में भूमिका की जांच के लिए बिठाया गया और इस टेलर कमीशन ने दोस्तों कुशाल सिंह को रिहा कर दिया और यह कहा था कि कुशाल सिंह का जो विद्रोह था वो अंग्रेजों के खिलाफ न होकर जोधपुर के शासक तख्त सिंह के खिलाफ था, इसी वजह से इन टेलर कमीशन ने इसे आज़ाद कर दिया दोस्तों। और इस प्रकार से जो एरिनपुरा छावनी था छावनी थी, इसमें इस प्रकार से विद्रोह का अंत होता है। तो दोस्तों ये बात की हमने एरिनपुरा छावनी की। दोस्तों अगले वीडियो में वापस मिलेंगे हम राजस्थान की 1857 क्रांति का पार्ट 3 लेके, जिसमें बात करेंगे हम दोस्तों कोटा में विद्रोह की बात करेंगे और बात करेंगे उसमें जो तात्या टोपे का 1857 की क्रांति में राजस्थान से जो संबंध रहा है उसके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया हो तो एक बार इसको लाइक ज़रूर कर दें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर भी करें। धन्यवाद।